हेलो दोस्तों, welcome to Chemophilous Lorika. Hopefully आप सब लोग बढ़िया होंगे एंड uh, आप लोगों ने कम्युनिटी पोस्ट तो देख ही ली होगी कि वीडियो नहीं आ पाई, डिले हो, हो गई थी। एंड uh, हुआ क्या एक्चुअली, देखो एक बार हमने लैप ही खराब हो गया था यार, एक्चुअली पता ही है यार, कुछ ना कुछ सॉफ्टवेयर इशू कई बार हो जाता है, सबके साथ हो सकता है, किसी के साथ भी हो सकता है। एक बार ही दिया ठीक होने को, अच्छा ये उसने बोला नहीं सैटरडे आ जाएगा, सो हमें लगा चल कोई बात नहीं यार संडे को वीडियो निकाल देंगे, कोई बात नहीं जी। संडे तक वेट किया, उसके बाद नहीं जी और फिर आगे आएगा। तो अभी भी मुझे नहीं पता मैं वीडियो शूट कर रही हूँ कब लैपी आएगा, but yes I can shoot, तो एटलीस्ट एक पार्ट तो खत्म हो जाएगा वीडियो निकलने का। शूट करके रखा हो तो जैसे ही लैपटॉप आएगा फटाफट से एडिट होकर डल जाएगी। सो, आपको पूरी कहानी अब पता लग गई होगी कि क्यों डिले हुआ वीडियो पे। तो मेरे को ब्लेम मत देना यार, ऐसा नहीं है, मैं अब रेगुलरली मेंटेन करती हूँ एंड रेगुलर शूट करना है तो शूट करती हूँ, बट हाँ सॉफ्टवेयर इशू या अगर आपका जाहिर सी बात है लैप ही खराब है कुछ इस तरह का है ना, सेटअप में कोई प्रॉब्लम आ जाए तब तो ऑब्वियसली दिक्कत हो सकती है। तो बिना किसी देरी के हम दूसरा पार्ट करते हैं इलेक्ट्रॉन के एड्रेस का, है ना। पिछली वीडियो हमारी निकली थी इलेक्ट्रॉन के एड्रेस की, आधी वीडियो आपने पहले देख ली होगी और अगर नहीं देखी है तो जाके देखिए, क्योंकि इसका जो कनेक्शन है आज वाली वीडियो का वो पिछले वाली वीडियो से है। अगर आपने क्वांटम नंबर्स नहीं पढ़े हैं फ्रॉम द वेरी बिगनिंग तो आपको समझ नहीं आएगा। So I would suggest you, link आपको ऊपर वीडियो में नजर आ रहा होगा कि प्लीज आप वो वाली वीडियो पहले देखें कि क्वांटम नंबर है क्या चीज़, कहाँ से आए, कैसे। एंड दो क्वांटम नंबर्स हम कर चुके हैं, टोटल फोर क्वांटम नंबर्स हैं। आज हम बाकी दोनों जो रिमेनिंग क्वांटम नंबर है वो करेंगे और question which is very you can say most important part, इसके क्वेश्चन बहुत सिंपल हैं, ठीक है, लेकिन आते ही आते हैं। तो क्वांटम नंबर अपने आप में मैंने आपको पहले ही बताया था कि इंपॉर्टेंट टॉपिक है। सो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं, let's start. Third quantum number है आपका मैग्नेटिक क्वांटम नंबर, ठीक है। पहले दो क्या थे, प्रिंसिपल क्वांटम नंबर एंड uh, उसके बाद आपका था सेकंड वाला एजिमुथल क्वांटम नंबर, राइट। तीसरा है आपका मैग्नेटिक क्वांटम नंबर, जिसको कि हम स्मॉल एम या एम एल भी लिख देते हैं, इससे डिनोट करते हैं। आप ज्यादातर स्मॉल एम याद रखिए तो मेरे ख्याल से ज्यादा ठीक रहेगा। अब ये क्या क्या बताता है हमें, ये हमें बताता है नंबर ऑफ ऑर्बिटल्स कि किसी सब शेल में कितने ऑर्बिटल्स हैं, यानी कि नंबर ऑफ प्रेफर्ड ओरिएंटेशंस, ठीक है। तो ये चीजें जो है ना, ये मैं आपको क्यों स्पेशली मैंने हर क्वांटम नंबर में क्यों डिटेल में लिखा है या नोट्स में कह लीजिए लिखा है, क्योंकि बहुत बार बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन होता है, चार ऑप्शन दी होती हैं, this quantum number tells us about, वो चार ऑप्शन में बच्चे सेलेक्ट ही नहीं कर पाते हैं कि किसको हमने टिक करना है किसको नहीं करना है, या जिस भी तरह का क्वेश्चन है। तो इस वजह से मैंने स्पेशली आप लोगों के लिए लिखा है। होपफुली आपको थोड़ा इससे पढ़ने में आसानी हुई होगी, आपके लिए नोट्स भी रेडीमेड प्रिपेयर हो चुके हैं इस वजह से, ठीक है। अच्छा, और क्या बताता है, ये बताता है splitting of lines in a magnetic field, जिसको मैंने आपको, अगर आपको ध्यान हो, हमने बोहर मॉडल की जब लिमिटेशंस की थी, है ना, जीमन इफेक्ट स्टार्क इफेक्ट वहां किया था, ये वही है दोबारा से जीमन इफेक्ट कि आपकी लाइंस स्प्लिट अप हो जाती हैं in presence of magnetic field. तो वही सेम चीज यहाँ पे दोबारा आया है। ये आपसे, ये आपको किससे पता लगता है, मैग्नेटिक क्वांटम नंबर से, ठीक है। अब बारी आई इसकी वैल्यू की, कि वैल्यू क्या है इसकी।
माइनस एल से लेके प्लस एल तक। चलो शुरू करते हैं। For L is equal to zero, अगर एल की वैल्यू आपकी जीरो है यानी एस सबशेल है, ये तो हम, अ, पिछली वाली वीडियो में पढ़ चुके हैं, राइट। अब एम की वैल्यू क्या होगी, माइनस एल से लेके प्लस एल, यहाँ माइनस एल प्लस एल क्या होगा, m is equal to zero ही होगा, जस्ट एक होगा, सिंपल है ना। तो m is equal to zero यानी सिर्फ एक वैल्यू, एक वैल्यू मतलब कि एस सबशेल में सिर्फ एक ऑर्बिटल है, S subshell has only one orbital. तभी आप कभी भी देखो, अ, one S, two S, three S इतना ही लिखते हो, एस के आगे कुछ और नहीं लिखते हो, है ना। जैसे हम नॉर्मली बाकी में लिखते हैं ना P X, P Y, P Z, S में तो नहीं लिखते। That's why S subshell का जस्ट एक, अ, सिंगल ऑर्बिटल है जिसको आप सिंपली खाली एस से डिनोट करते हो, ओके। अगला एल इज इक्वल टू अगर हम वन लेते हैं पी सबशेल, अब इसमें तीन वैल्यूज आ जाएंगी। एल इज इक्वल टू वन था ना, हमने क्या कहा था, minus L to plus L, यानी माइनस वन से लेके प्लस वन इंक्लूडिंग जीरो, तो माइनस वन से लेके प्लस वन तक इंक्लूडिंग जीरो, तीन वैल्यू आई, इसीलिए पी सबशेल में तीन orbitals P X, P Y, P Z, got it. Then comes D subshell, L is equal to two, तो आपका डी सबशेल, इसी तरह से पांच वैल्यूज आएंगी जिसके लिए आपने पांच अलग अलग, अ, वैल्यूज याद करनी है। डी वाले की वैल्यूज जो है काफी इंपॉर्टेंट है, उसका रीजन क्या है कि इस पर डायरेक्ट क्वेश्चन आता है। देखो P X, P Y, P Z पहले तो नाम याद होने चाहिए, ऐसे ही डी में D Z square, D X Z, D Y Z, D X square Y square, D X Y, पांचों नाम याद होने चाहिए। एक्स वाई जेड तीन कोऑर्डिनेट्स है ना, ऐसे याद करो। D X square Y square तो है, ठीक है, एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर में डैश है बीच में, X square dash Y square और एक डी जेड स्क्वायर है, ये तो दो अलग हैं ही। उसके अलावा आपके जो तीन कोऑर्डिनेट्स बचे हैं ना उनको कंबाइन करके करो, एक्स और जेड का, ठीक है, एक्स और वाई का, वाई और जेड का, ठीक, तो टोटल हो गए पांच। अब बारी आई इनकी वैल्यू की। वैल्यू याद रखो, यहाँ पे पी एक्स की हम जीरो लेते हैं, ये बाय डिफॉल्ट लेते हैं, जरूरी नहीं कि इसी की लेनी है, बट बाय डिफॉल्ट यही ले ली जाती है। P Y plus one, P Z minus one, इसका बच्चे नहीं भूलते हैं, पी वाली का वैल्यूज का नहीं भूलते हैं, ठीक है, लेकिन जेड वाली वैल्यू का भूल जाते हैं। तो आपने क्या करना है, इसे भी याद रखना है। कैसे याद रखना है, देखो मैंने कुछ सीक्वेंस में लिखा है। डी जेड स्क्वायर हमेशा जीरो वैल्यू लेनी है, जीरो किसकी, एम की वैल्यू, सबकी नहीं, एम की वैल्यू जीरो है, इनमें सबकी एल की वैल्यू टू है। मैंने याद है, अ, पिछले उसमें लेक्चर में बताया था एस पी डी, तो एल की वैल्यू जीरो वन टू, डी के लिए आपकी एल की वैल्यू टू है, गॉट it. अब डी जेड स्क्वायर के लिए एम की वैल्यू जीरो आएगी। उसके बाद अगर अब आपको याद करना है तो जेड वाली ही वैल्यू हमें पहले लेके आनी है सारी। आप देख सकते हो मैंने वाई वाली, एक्स वाई वाली बाद में ली है, जिनमें जिनमें जेड आया उनको सबको पहले लिया है, ठीक है। उसमें भी सबसे पहले अकेला जेड लिया, उसके बाद एक्स और जेड को, यानी ऐसे याद कर लो, याद करने का तरीका आप क्या कर सकते हो कि हम जेड को पहले प्रेफरेंस दे रहे हैं, फिर हम एक्स को दे रहे हैं, फिर हम वाई को। उससे क्या होगा कि आपको थोड़ा सा याद करने में आसानी होगी, क्योंकि ये सीक्वेंस यहाँ आप देख सकते हैं लिखा हुआ है zero plus one minus one plus two minus two, ठीक। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में पता होना चाहिए, और अगर ये गल-, गड़बड़ हुआ तो कई क्वेश्चन गड़बड़ हो जाएंगे। इसलिए डी जेड स्क्वायर सबसे पहले M is equal to zero, then मैंने कहा एक्स को प्रेफरेंस देंगे, इसलिए एक्स जेड वाला पहले लिया है, वाई जेड वाला बाद में लिया है, तो X Z plus one, Y Z minus one. अब कौन सा रह गया? अब रह गया एक्स और वाई का, जिसमें ये बड़े वाला है इसको पहले प्रेफरेंस दे दो, एक्स वाई को बाद में दे दो, दैट्स इट। थोड़ा सा याद करने की चीज़ है, मतलब है ना, कहना तो चाहिए कि हाँ अंडरस्टैंडिंग तो क्या बोलूँ मैं, बट हाँ थोड़ा सा याद करने का है ये, रिटेनिंग पावर थोड़ी अच्छी होनी चाहिए तब जाके आपको ध्यान रहेगा। सो ये था हमारा मैग्नेटिक क्वांटम नंबर। इसमें कुछ और चीज़ें भी हैं, वो हम पहले कंप्लीट करेंगे, देन हमारा लास्ट क्वांटम नंबर रहेगा स्पिन क्वांटम नंबर। चलिए ये देखो, अब सबशेल मैंने एक साइड लिख दी है S P D F G, उनमें कितने कितने ऑर्बिटल्स होंगे। एस में एक ही है, पी में आपके तीन आए, डी में फाइव, और अगर ऐसे आप निकालेंगे कैलकुलेट करेंगे तो एफ में सेवन आएगा। तो आप देख सकते हो ये ऑड नंबर की सीरीज लाइन से चली हुई है, one three five seven nine, ठीक है। तो थोड़ा सा मेहनत करोगे तो वैसे भी ईजी है, समझ में आ जाएगा, कुछ खास मुश्किल नहीं है। देन उसके बाद जो इंपॉर्टेंट चीज आती है वो है आपकी डीजनरेट ऑर्बिटल, कि डीजनरेट ऑर्बिटल क्या चीज होती है। देखो जैसे हमने पी ऑर्बिटल हम कभी भी लिखते हैं, तीनों को एक साथ बनाते हैं, है ना, तीनों ऑर्बिटल्स जो हम लिखते हैं एक लेवल पे बनाते हैं। So all the three P orbitals या जितने भी डी के पांच के पांच ऑर्बिटल्स हैं उनकी सबकी सेम एनर्जी है। ऑर्बिटल्स की जब सेम एनर्जी हो, सेम सबशेल के, ऐसा नहीं कि अलग अलग सबशेल, सेम सबशेल के जितने भी ऑर्बिटल्स हैं अगर उनकी एनर्जी सेम है तो हम उसे क्या कहते हैं, दे आर डीजनरेट ऑर्बिटल्स। और हम इस कॉन्सेप्ट को कहते हैं डीजेनरेसी, मतलब उनका एनर्जी लेवल या उनकी एनर्जी इक्वल है, ठीक है। वो एनर्जी या वो जो आपके ऑर्बिटल्स हैं उनका एनर्जी लेवल स्प्लिट अप होते हैं कब, जब मैग्नेटिक फील्ड आप अप्लाई करते हो, ठीक है। क्रिस्टल फील्ड थ्योरी आप आगे कभी पढ़ोगे तो उसमें ही आता है डीजेनरेसी का कॉन्सेप्ट, मतलब ये था। एंड उसके बाद आपका ये आता है कि अगर मैग्नेटिक फील्ड हम अप्लाई करते हैं तो फर्दर ये स्प्लिट अप कर जाते हैं ऑर्बिटल्स, मतलब पांच डी ऑर्बिटल्स है ना वो स्प्लिट अप कर जाएंगे, तीन एक साइड हो जाएंगे, दो एक साइड हो जाएंगे। तो ये पूरा क्रिस्टल फील्ड थ्योरी का कॉन्सेप्ट है जो मैं लूंगी आगे आने वाली किसी वीडियो में, देखती हूँ जैसा ही टाइम लगेगा उस हिसाब से हम बनाएंगे। सो, जब तक इनके लेवल सेम है दैट मीन्स एनर्जी लेवल उनकी सबकी या उनकी एनर्जी की वैल्यू इक्वल है, ठीक है। तो ये मैंने यहाँ पे आपको मेंशन कर दिया। अब हम चलते हैं अगले क्वांटम नंबर पे, स्पिन क्वांटम नंबर, जो कि हमारा चौथा क्वांटम नंबर है। एक चीज और कि श्रोडिंजर वेव इक्वेशन के सॉल्यूशन से सारे क्वांटम नंबर निकले हैं, बट कौन सा क्वांटम नंबर है जो उसके सॉल्यूशन से नहीं निकला, वो है ये, ठीक है। तो इसको मैं यहाँ मेंशन कर दे रही हूँ, नॉट, ओहो डोंट लिख दिया, नॉट डिराइव्ड। देखो कितनी सिंपल सी चीज़ है, मुझे यहाँ लिखना था नॉट, मेरे माइंड में चलता था डिराइव्ड लिखना है मुझे अगला वर्ड, वो नॉट डिराइव्ड का यहाँ डोंट लिखा गया, not derived from solution of Schrodinger wave equation, ये मैंने शॉर्ट में लिख दिया है, ये याद रखना क्योंकि कई बार पूछ लिया जाता है। um, चार ऑप्शन दी होती हैं, which one of the following quantum number is not derived from the solution of Schrodinger wave equation, and so your answer must be spin quantum number, got it. And then आपकी वैल्यू जो है जिससे हम इसको डिनोट करते हैं, सिंबल कहना चाहिए स्मॉल एस, ये एम एस मत याद करना, एस याद करो, ठीक है।
ये जस्ट इसलिए कि अगर कहीं और, क्योंकि बहुत सारी बुक्स जब आप पढ़ते हो, है ना, इंडियन ऑथर्स की, फॉरेन ऑथर्स की, कहीं ना कहीं कभी कभार किसी अलग सिंबल से कभी कभार लिखा होता है, तब बच्चों को प्रॉब्लम आती है, इस वजह से मैंने दूसरा सिंबल भी बताया है आपको। सो ये क्या बताता है हमें? स्पिन बताता है, नाम से पता लग रहा है, direction of spin of electron, कि किसी पर्टिकुलर ऑर्बिटल में जो इलेक्ट्रॉन है उसकी स्पिन क्या है, क्लॉकवाइज है कि एंटी क्लॉकवाइज है। मैग्नेटिक प्रॉपर्टी बताएगा, जाहिर सी बात है स्पिन की हम बात करें तो मैग्नेटिक प्रॉपर्टी भी बताएगा, ठीक। और तीसरी चीज बताता है angular momentum of spinning electron, जिसको कि आप कैलकुलेट कर सकते हो एस, एस प्लस वन, इसका अंडर रूट एच कट। ऐसे जैसे आपका एंगुलर मोमेंटम ऑर्बिटल के लिए कैलकुलेट किया था ना एल वाली वैल्यू से, वैसे ही सेम ये भी है, ठीक। फिर उसके बाद बात आती है कि अगर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में है तो आप क्या वैल्यू लेंगे, प्लस हाफ। बाय डिफॉल्ट हम क्लॉकवाइज के लिए प्लस हाफ लेते हैं, एंटी क्लॉकवाइज के लिए माइनस हाफ लेते हैं, ठीक है जी। तो ये आपका हो गया। ये जो आप देख रहे हो ना, मैंने स्पिन शो किया हुआ है, इंक्रीज डिक्रीज नहीं है ये, ये स्पिन शो की हुई है मैंने, स्पिन, ठीक है, कि अपवर्ड एंड डाउनवर्ड स्पिन, ठीक। उसके बाद जब किसी ऑर्बिटल में, जब आप कोई भी मतलब मॉलिक्यूल स्टडी कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, एटम स्टडी कर रहे हो, एनीथिंग, अगर कहीं पे भी सारे ऑर्बिटल्स फुली फिल्ड हैं, मतलब पेयरिंग हो रखी है सारे इलेक्ट्रॉन्स की, तो उनकी स्पिन कैंसिल आउट हो जाएगी ना, यानी कि नेट मैग्नेटिक मोमेंट आपका क्या हो जाएगा, जीरो। वो सब्सटेंस आपका कहलाएगा डायमैग्नेटिक। देखो सिंपल सी बात है, एक की स्पिन अपवर्ड, एक की स्पिन डाउनवर्ड, दोनों की स्पिन ये कैंसिल कर देगी ना एक दूसरे को, तो इसीलिए अगर कभी भी फुली फिल्ड है, पेयर्ड है इलेक्ट्रॉन्स, तो जाहिर सी बात है magnetic moment zero and the substance is diamagnetic, ठीक। और अगर हाफ फिल्ड है, चाहे आपका कोई एक अकेला इलेक्ट्रॉन ही हो, ठीक है, जरूरी नहीं कि ज्यादा, जाहिर सी बात है जितने ज्यादा नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होंगे उतने उतना ज्यादा मैग्नेटिक मोमेंट आएगा। बट अगर एक भी इलेक्ट्रॉन आपका अनपेयर्ड है, रह गया अनपेयर्ड, तो वहां पे हम क्या कहेंगे, पैरामैग्नेटिक, ठीक है। डायमैग्नेटिक आपका होता है weakly repelled by magnetic field, paramagnetic होता है weakly attracted by magnetic field. ये कॉन्सेप्ट आप और आगे डिटेल में पढ़ोगे। आ, ये आई थिंक मैंने आपको प्लस टू की अगर आप वीडियो देखोगे ना, सॉल्यूशन उसमें है फेरोमैग्नेटिक, डायमैग्नेटिक, पैरामैग्नेटिक, मतलब मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज पे जो आपका जो ये कॉन्सेप्ट है वो उसमें है, डिटेल में है। एंटी फेरो, फेरी, कई तरह के आपके इस तरह के सब्सटेंसेस हैं, तो ये डिटेल में आप वहां से पढ़ सकते हैं सॉल्यूशन की वीडियो से, ठीक है जी। उसके बाद चलिए अब आगे बढ़ते हैं, कुछ और भी है इसमें स्पिन क्वांटम नंबर में कुछ और इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है और बहुत इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है। क्वांटम नंबर मुझे पर्सनली बहुत पसंद है, ठीक है यार। क्वांटम नंबर नहीं, मुझे मुझे पूरी chemistry बहुत पसंद है। मतलब अगर मैं कभी chemistry पढ़ने बैठती हूँ तो मुझे ये नहीं समझ में आता कौन सा वाला टॉपिक ज़्यादा अच्छा है। मतलब एक चीज़ पढ़ने बैठो, पढ़ते पढ़ते कुछ और याद आ गया, यार वो भी कितना अच्छा टॉपिक है, वो भी कितना अच्छा टॉपिक है। So basically I have love for chemistry, that's why मेरे चैनल का नाम है Chemophilous Lorika, chemistry loving lorika, ठीक है। चलिए जी uh, आगे बढ़ते हैं। टोटल स्पिन अब आपको कैलकुलेट करना है। ये टोटल स्पिन मैंने आपको क्यों कैलकुलेट करने को सिखाया है, एन का मतलब जितने नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होंगे उनको आपने हाफ से मल्टीप्लाई कर देना है, तो आपकी टोटल स्पिन की वैल्यू आ जाएगी। कैंसिल वाले नहीं, अगर सब ये मैंने तब तब के लिए किया, देखो सपोज करो ये ऐसे हैं, ठीक है, तो ये तो कैंसिल आउट कर देगा, ठीक है, ये कैंसिल आउट कर देगा। इन दोनों के लिए हाफ प्लस हाफ वन। इसी तरह अगर सपोज करो ज्यादा ऑर्बिटल्स हैं तो अगर आपको तब कैलकुलेट करना हो तो एन मतलब जितने number of unpaired electrons into half, वो आपकी टोटल स्पिन की वैल्यू आ जाएगी। ठीक है, फिर बात आती है स्पिन मैग्नेटिक मूवमेंट, इसको आप म्यू एस से डिनोट करते हो, म्यू मैग्नेटिक मूवमेंट का साइन है, मतलब सिंबल है, एंड एस यानी कि स्पिन को, अ, के अकॉर्डिंग। तो इसका फॉर्मूला है एन एन प्लस टू का under root N N plus two multiplication में उसका स्क्वायर रूट लेंगे आप। अब एन क्या है, again number of unpaired electrons, और यूनिट आप देख सकते हैं B M, B M W का बी एम नहीं है, ये है Bohr magneton, unit of magnetic moment. ठीक है जी, अब मैंने एक ये नट शेल में एक तरह से आप कह सकते हो, अ, पूरा क्रक्स निकाला है कि अगर जो आपके एमसीक्यूज आते हैं ना, या कई बार जल्दबाजी में हमें क्विकली क्वेश्चन करना होता है, तो हम ये सारी चीज अप्लाई कर सकते हैं। देखो कैसे, number of subshells in nth shell, nth shell मतलब कि आपको एन की वैल्यू कोई भी आ जाए, कोई सा भी शेल है आपके पास, वन टू थ्री छोड़ो, सेवेंथ एट्थ शेल के लिए भी अगर पूछ लिया जाए तो कितने उसमें सब शेल होंगे, एन ही होंगे। अगर एट शेल है, शेल का नंबर क्या है आठ, तो उसमें आठ ही सब शेल होंगे। कैसे हम क्रॉस चेक कर लेते हैं, फर्स्ट शेल में एक सब शेल है तभी हम वन एस लिखते हैं, सेकंड शेल में कितने सब शेल्स हैं, दो सब shells, two S two P लिखते हैं, थर्ड में three S three P three D, तीन आ गया, फोर में four S four P four D four F, चार आ गया, तो यानी एन शेल एन सब शेल। तो ये आपको अप्लाई करने में आसान हो जाएगा। अगर कभी, अ, नाइन्थ शेल की बात पूछ ली जाए तो मतलब ऐसा नहीं कि बच्चा कैलकुलेट करना शुरू कर दे, नाइन्थ शेल मीन्स उनमें नाइन सब शेल्स होंगे। गॉट it. आगे नंबर ऑफ ऑर्बिटल्स किसी सब शेल में अगर कैलकुलेट करने हैं सब शेल में, ठीक है, तो सब शेल के लिए एल की वैल्यू होती है ना, so two L plus one, two L plus one, two L plus one नहीं, टू एल प्लस वन, बहुत फर्क है, टू एल प्लस वन। अगर मैं ऐसे बोलती तो इसका मतलब ये हो जाता two L plus one, which is wrong, right. तो आपको, अ, ऐसे याद करना है, two L twice of L plus one की वैल्यू, अ, नंबर ऑफ ऑर्बिटल्स यहाँ से निकल जाएगा। और अगर नंबर ऑफ ऑर्बिटल्स आपने शेल के हिसाब से निकालने हैं, जैसे सपोज करो मैंने आपको कहा फोर्थ शेल में कितने ऑर्बिटल्स होंगे, तो आपने क्या करना है, आपने करना है यहाँ पे एन स्क्वायर फोर स्क्वायर, ठीक है, number of orbitals in nth shell four square. Check भी कर लेते हैं, फर्स्ट शेल में आपका वन स्क्वायर किया मैंने, वन ऑर्बिटल आया तभी वन एस है। सेकंड शेल में मैंने क्या किया, टू स्क्वायर, यानी कि फोर ऑर्बिटल्स आए। फोर ऑर्बिटल्स कैसे हैं, टू एस का एक ऑर्बिटल, फिर two P X, two P Y, two P Z, चार ऑर्बिटल आ गए। तो इस तरह से आप कैलकुलेट कर सकते हैं number of orbitals in subshell में भी और शेल में भी, चाहे आपको कोई सा भी नंबर दे रखा हो उसके अकॉर्डिंग। अब बारी आई नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कैलकुलेट करना, maximum number of electrons in a subshell. देखो दोनों चीज मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, बट डिपेंड करता है आपको पूछा क्या हुआ है, किसके रिस्पेक्ट में पूछा हुआ है। कि आपसे पूछा गया है कि नाइन्थ शेल में मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स बताओ, या कोई सब शेल बता दिया कि बताओ उसमें कितने होंगे, तो आपने फॉर्मूला अगर सब शेल है तो उसके अकॉर्डिंग लगाना है two multiplied by two L plus one. Two L plus one आपका ऑर्बिटल था ना, एक ऑर्बिटल में दो इलेक्ट्रॉन, इसलिए twice the number of electron आ गए। ऐसे ही सेम एंथ शेल में एन स्क्वायर का ट्वाइस। गॉट इट। ये था आपका मतलब नट शेल में फॉर्मूला एंड पूरा कॉन्सेप्ट। अब आप देख सकते हैं नीचे क्वेश्चन नजर आ रहा है, शुरू हो जाते हैं बिना किसी देरी के क्वेश्चंस, क्योंकि इसमें पांच छह क्वेश्चंस हैं, वो सारे क्वेश्चंस हमने करने हैं, ठीक है जी। ओके, तो पहला क्वेश्चन क्या है, total number of orbitals associated with third shell. देखो भाई, आपको निकालना आसान है, नो डाउट, पूरा एन एल एम लिखते जाओगे निकल तो जाएगा ही। अगर एमसीक्यू करने हैं एग्जाम में, टाइम की शॉर्टेज है, तो आप कैसे करोगे? ये जो ऊपर फॉर्मूला बताया ना, वो इसी के लिए अप्लाई है। मैं दोनों तरह से कैलकुलेट करके दिखा देती हूँ। शेल दिया है ना, शेल कितना है आपका, यानी कि एन की वैल्यू क्या है, थ्री, ठीक है। अभी अभी आपने ऊपर में ऊपर क्या किया, number of orbitals in nth shell, तो आप क्या करते हो, एन स्क्वायर। तो हम क्या कर देंगे, नंबर ऑफ ऑर्बिटल्स डायरेक्टली अगर निकालना होगा तो हम एन स्क्वायर करेंगे, एन स्क्वायर यानी कि three square is equal to answer आ गया नाइन। अब चेक करते हैं दूसरे तरीके से। देखो N is equal to three है, मतलब एल की वैल्यू पहले चेक करो। एल की वैल्यू क्या हो जाती थी, zero two N minus one, zero one two, N minus one क्या होगा, टू तक होगा ना, थ्री माइनस वन टू। तो अब ये आपके आपके आगे तीन। अब इसका क्या मतलब है, फर्दर आपको निकालने हैं ऑर्बिटल्स। अब जब L is equal to zero है, M is equal to zero है, ठीक है, तो एक तो आपका वो आ गया वन एस, ठीक। फिर अगला केस आपका आया कि L is equal to zero का हमने ले लिया, वन है, ठीक है, तो एम की वैल्यू क्या आ जाएगी, आप कर चुके हो माइनस एल से plus L, minus one zero plus one, ठीक है। ये आपका किसके केस में है, पी के लिए, तो यहाँ वन एस मत लिखो, एस लिखो खाली, ठीक है। P X, P Y, P Z, चार ऑर्बिटल्स हो गए। चलो जी आगे बढ़ते हैं। L is equal to two है, तो यहाँ पे minus two, plus two, zero, plus one, minus one, ये सारी वैल्यूज हो गई। ये ना मैंने गड़बड़ लिख दी, हाँ माइनस वन यहाँ लिखना चाहिए था, माइनस वन और वो ऐसे लिख दिया मैंने प्लस वन प्लस टू। लो पांच ऑर्बिटल्स हो गए, पांच आपके फाइव किसके, डी और के ऑर्बिटल्स। सब पूरे नाम नहीं लिख रही मैं, स्पेस की शॉर्टेज इसलिए मैं ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ क्या है। तो अब देखो काउंट करो कितने ऑर्बिटल्स है, फाइव थ्री एट और एक ये नाइन, आ गए ना आपके टोटल कितने, नाइन ऑर्बिटल्स। ऐसे ही अगर इलेक्ट्रॉन्स पूछ लेते तो नाइन टू एटीन, ठीक। तो ये ये देखो करने में आपको और ये करने में टाइम का फर्क पता दिखा लगा होगा ना आपको, पता लगा होगा, क्योंकि जब आप एमसीक्यूज करते हैं वहाँ मेन चीज़ होती है टाइम की मैनेजमेंट, तो उसके रिगार्डिंग आपको ये इस तरह के फॉर्मूले जो हैं नटशेल वाले ये आने बहुत ज़रूरी हैं। चलिए कुछ और क्वेश्चन करते हैं जो बहुत सिंपल हैं बट बहुत इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चंस हमने हर तरह के लिए हैं। इसके क्वेश्चन तो मेरे को ऐसा लगता है हलवा ही है, बट ठीक है, बहुत लोगों को हलवा पसंद नहीं होता, कईयों को हलवा पसंद होता है, तो आ, जो भी है कर लेते हैं, है ना। पहला क्वेश्चन है, एन इलेक्ट्रॉन इज इन, ये इज था मैंने, is in four F orbital, what possible values for N L M and S can it have. एक इलेक्ट्रॉन फोर एफ ऑर्बिटल में है, आपको निकालना है चारों की वैल्यू। एन की वैल्यू आप देख सकते हो फोर, ये फोर एफ दिया हुआ है ना, फोर एफ ऑर्बिटल ये आपको ऑलरेडी दिया हुआ है जी। आपको वैल्यूज निकालनी है एन एल एम एस की। एन की वैल्यू फोर आ जाएगी, ऑब्वियस सी बात है। एल की वैल्यू क्या आएगी उसके बाद, एल की वैल्यू वैसे तो सारी आ सकती है, बट आप देख सकते हो यहाँ एफ लिखा है, तो आपने नहीं ध्यान आ रहा तो साइड में ऐसे लिख लो S P D F zero one two three, अगर ऐसा होगा तो आपको पता लग जाएगा एल की वैल्यू थ्री आ जाएगी, ठीक है। तो एल की वैल्यू थ्री आ गई, उसके बाद आपको निकालना है एम। एम की वैल्यू क्या आ जाएगी, एम की वैल्यू आपकी माइनस एल से लेके प्लस एल, यानी minus three, minus two, minus one, zero, plus one, plus two, plus three, कुछ भी हो सकती है। और एस की वैल्यू भी कुछ भी हो सकती है, प्लस हाफ या फिर माइनस हाफ। उसने थोड़ी कुछ कहा है कि क्लॉकवाइज है कि एंटी क्लॉकवाइज है, तो आप दोनों लिख सकते हो, ठीक है। यानी ये आपकी सारी वैल्यूज आ गई एन एल एम एस। तो इस तरह से किसी भी क्वेश्चन में पूछा जा सकता है कि आप वैल्यूज निकालिए। अगला question, write the values for quantum number N L M. S का नहीं लिखना है, सिर्फ एन एल एम का, ठीक है। N L M, N L M, दो क्वेश्चन मैं करा दे रही हूँ, उसके आगे आप करोगे, ओके। चलो जी, डी एक्स वाई, अब नहीं ये ये खुद करोगे, ये खुद करोगे क्वेश्चन, ठीक है, ये खुद से करोगे क्योंकि देख के नहीं करना है, लेकिन पढ़ के करना है। आपने क्या बताना है, क्वांटम नंबर बताने हैं एन एल एम के लिए कि क्या वैल्यूज होगी इसकी, three D X Y, two P Z, four D Z square, ठीक है ना। जैसे ऊपर वाला क्वेश्चन किया है वैसे ही। ऐसे अगला question, n is equal to two दिया है और l is equal to one, तो पूछा हुआ है कि बताओ कौन सा ऑर्बिटल है। इसका एक पार्ट मैं कर दे रही हूँ, एक पार्ट आपने करना है। देखो एन की वैल्यू टू है, यानी कि क्या लिखोगे आप, टू, और एल की वैल्यू वन कब आती है, पी के केस में आती है, तो आप बस लिख देंगे टू पी। इस तरह से करना है। सेकेंड पार्ट आप खुद करेंगे, ठीक। दो क्वेश्चन और हैं जो इंपॉर्टेंट है, जो कि आप खुद से करने वाले हैं। पहला क्वेश्चन क्या है इसमें, which one of the following set of quantum numbers are not permitted और पॉसिबल। ये आपको कुछ सेट दिए हैं, आपको इसमें फिगर आउट करना है कि कौन सा ऑर्बिटल या set of quantum number possible है और नहीं है। जितने मैंने आपको क्वांटम नंबर पढ़ाए हैं उसमें कुछ रूल्स आपने अगर ध्यान दिया हो तो मैंने बताए हुए हैं, तो ध्यान से करना, ठीक है। जस्ट एक बार रिवाइज कर लेना पिछला वाला लेक्चर इलेक्ट्रॉन के एड्रेस का और आज वाला थॉरली रिवाइज करके फिर ये क्वेश्चन करना, ठीक। And I want the answer in the comment section, so please guys पढ़ो एंड comment section में जरूर बताओ कि क्या आंसर होगा, ठीक है। I am eagerly waiting for your comments, ठीक है। जो भी आप बताओगे, चाहे गलत हो सही हो उससे फर्क नहीं पड़ता, बट ट्राई करना, बहुत सिंपल सी चीज़ है, ये तो न्यूमेरिकल भी नहीं है। और उसके अलावा आखिरी question, if n is equal to five, n की वैल्यू यानी कि आपका फिफ्थ शेल है, तो आपको बताने हैं कितने इलेक्ट्रॉन्स उसमें प्रेजेंट होंगे जिनकी वैल्यू, कितने इलेक्ट्रॉन्स सारे नहीं, जिनकी value M L is equal to plus one होगी। तो इतना सा आपको करना है, थोड़ी सी मेहनत करनी है, थोड़ी सी कोशिश, बस आप पिछला लेक्चर और ये लेक्चर अगर प्रॉपरली रिवाइज करेंगे तो ये सारे क्वेश्चन आपसे निकल जाएंगे। एंड मैं गारंटी देती हूँ कि सारे क्वेश्चंस सही निकलेंगे अगर आपने सही तरीके से पढ़ाई की होगी, ठीक है। तो मैं वेट करूंगी आपके कमेंट सेक्शन में आपके इन क्वेश्चंस का आंसर्स का। उसके बाद हमने जो अगला टॉपिक करना है, थोड़ा सा ही रहा है पार्ट structure of atom का, एंड ये चैप्टर भी हमारा कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है जी। ओके then guys, पढ़ते रहो, हंसते रहो, खुश रहो एंड uh, फिर मिलेंगे चलते चलते, ठीक है। हमें याद है एक पिक्चर का डायलॉग आ गया, उसमें बोल, बोलते हैं हम है राही प्यार के, फिर मिलेंगे चलते चलते। So keep on rolling the mystery of chemistry with myself Lorika. Bye bye, take care.